हाँ जी, वेलकम बैक गाइस। आज के इस पर्टिकुलर वीडियो में Facebook Ads से रिलेटेड नौ ऐसी चीजों को हम लोग डिस्कस करने वाले हैं जो आपको ध्यान रखनी है किसी भी Facebook Ads कैंपेन को रन करने से पहले, अकाउंट्स के अंदर जाने से पहले कि ये सारी चीजें हमारी तैयार हैं या नहीं है, वरना आप कैंपेन रन करना शुरू कर देंगे, रिजल्ट्स आएंगे नहीं, फिर इन चीजों को ऑडिट करेंगे, टाइम वेस्ट होगा। तो उन सब चीजों से बचने के लिए जरूरी है कि ये kind of a basic checklist है जिसको अगर आप फॉलो करेंगे तो बहुत आपको जो है हेल्प मिलने वाली है, right. So the first thing is try to understand the business thoroughly and the KPIs of business. देखिए हम लोग के पास बहुत सारे बिजनेसेस आते हैं, जैसे फॉर एग्जांपल कोई स्कूल आया, राइट, और वो हमसे कहता है सर हमको ना अवेयरनेस करानी है। फिर हम उनके साथ बैठते हैं, उनसे समझने की कोशिश करते हैं, तो पता चलता है कि नहीं, उनको अवेयरनेस नहीं करानी है, उनको जो है ना वो लीड चाहिए। तो इट इज वेरी इंपॉर्टेंट कि आप बिजनेस ओनर के साथ बैठें, समझें कि आखिर उनकी रिक्वायरमेंट्स क्या है और उसके अकॉर्डिंग आपकी जो अपनी केपीआईज हैं उनको डिसाइड करें और फिर केपीआईज के बेसिस पे आप अपने कैंपेन्स को रन करें। उसी के बेसिस पे आपके जो कैंपेन्स के ऑब्जेक्टिव्स वगैरह होते हैं, टेक्निकली जो कैंपेन्स के ऑब्जेक्टिव्स आप सेलेक्ट करते हैं कि मेरे को लीड चाहिए या मेरे को सेल चाहिए, वो सारी चीजें वहीं से डिसाइडेड होती हैं। अब बिजनेस ओनर को पता नहीं होता, वो सोचते हैं कि अगर हमारे स्कूल की अवेयरनेस होगी ना तो बहुत सारे जो हमारे एडमिशंस हैं वो हो जाएंगे, बट अवेयरनेस होने में थोड़ा सा टाइम लगेगा। उनको लगता है कि अवेयरनेस वाला अगर हम कैंपेन चला देंगे तो अवेयरनेस हो जाएगी, बट पर्पस क्या होता है कि भाई हम जो हमारे स्कूल है उनकी यूएसपीज वगैरह के अराउंड एड क्रिएटिव्स बनाए और, और जो प्रॉपर हमारे लीड जनरेशन के कैंपेन्स होते हैं उनको बनाए, क्योंकि हमारी जो एडमिशन की टीम है, काउंसलर की टीम है, वो बैठी हुई है, हमारे पास लीड आएंगी तो हम अपने स्कूल के बारे में बताकर उनसे जो है वो एडमिशंस करवा सकेंगे। तो इट इज वेरी इंपॉर्टेंट कि आपको समझने की जरूरत है बिजनेस ओनर के साथ बैठ के कि आखिर उनकी रिक्वायरमेंट क्या है, राइट। वही पॉइंट यहां पर एक्सप्लेन भी किया गया है, that will help you in creating different types of ad creatives. अब आपको पता होगा ना कि उनकी यूएसपीज क्या, अब आपको अपने आप तो पता नहीं चल जाएगा, उनसे आप डिस्कस करेंगे कि उनकी यूएसपीज क्या हैं, वो अपने जो कॉम्पिटिटर्स हैं उनसे किस तरीके से जो डिफरेंट हैं। तो ये सारी जब चीजें आपको पता होंगी तो उन्हीं सब चीजों के अराउंड आप अपने डिफरेंट क्रिएटिव एंगल्स बनाते हैं, right. So it is going to help you in creating different types of ad creatives, will help you in the research work. Competitor research वगैरह करेंगे तो एक आपको पर्सपेक्टिव मिल जाएगा, उसी डायरेक्शन में आप रिसर्च करेंगे। एड कॉपीज लिखने में आपको मदद मिलेगी, जैसे मैंने बताया अगर आपको यूएसपीज वगैरह मिल जाती है। अच्छा, इसका आसान तरीका क्या है कि आप ना कोई एक जो है वो डॉक्यूमेंट प्रिपेयर कर लें, ठीक है, एक डॉक्यूमेंट प्रिपेयर कर ले जिसको आप हर बार अपने क्लाइंट के साथ या प्रोस्पेक्ट्स के साथ जो है वो शेयर कर दिया करें कि भाई हमें ये चीजें आप बता दीजिए, अपने बिजनेस के बारे में यूएसपीज बता दीजिए, ऐसी बहुत सारी डिफरेंट डिफरेंट चीजें होती हैं। वो डॉक्यूमेंट आप उनके साथ शेयर कर दें, वो आप तैयार करके रख लें और उसको आप उनके साथ शेयर कर देंगे तो वो आपको जो अपने बिजनेस से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं वो आपको बता देंगे और उन्हीं के थ्रू फिर आप आगे जो है वो काम आसानी से कर सकते हैं। डूइंग कॉम्पिटिटर रिसर्च में मदद करेगा आपका, राइट। क्राफ्टिंग कस्टमर्स अवतार, आपको जब तक पता नहीं होगा कि उनका बिजनेस किन टाइप के लोगों के लिए, तब तक आप एक परफेक्ट कस्टमर अवतार कैसे बनाएंगे। अगर आप परफेक्ट कस्टमर अवतार नहीं बना पाएंगे तो उसके अराउंड आप टारगेटिंग कैसे कर पाएंगे उनके इंटरेस्ट और बिहेवियर के बेसिस पे।
तो दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। कस्टमर अवतार पता चलेगा तो आप लैंडिंग पेज बनाने में भी आपको जो है वो मदद मिल जाएगी। This all will help you in determining the right campaign strategy, right. So पहला पॉइंट आपको समझ में आ गया। Second is making sure that everything is aligned. आपका जो Facebook का बिजनेस मैनेजर होता है ना, उसके अंदर ही सारी चीजें होनी चाहिए, वहां से फिर एक्सेस वगैरह लेने में कोई दिक्कत नहीं होती। वरना क्या होगा कि आपने पता चला कि जो नॉर्मल एड अकाउंट होता है उसके ऊपर आपने एड्स रन कर दिए, विच इज नॉट रिकमेंडेड। कोई एड अकाउंट है जिसमें जो टाइम जोन है वो लेट्स से लगा हुआ है आपका इंडिया का और आप एड्स रन कर रहे हैं यूएस के लिए, विच इज नॉट रिकमेंडेड। तो आपको ये भी चीजें चेक करने की जरूरत है कि जो हमारे एड अकाउंट्स वगैरह है वो प्रॉपरली है या नहीं है, जो हमारे एड्स को रन करने के लिए जो हमारे एसेट्स की जरूरत पड़ती है, जैसे Facebook पेज तो चाहिए ही चाहिए ना आपको एड्स रन करने के लिए। अगर आप Website के ऊपर ट्रैफिक भेज रहे हैं तो आपको पिक्सल भी चाहिए और इसके साथ साथ आपको एड अकाउंट्स भी चाहिए, ठीक है। इसके साथ साथ आपको लैंडिंग पेज भी चाहिए। ये तो Facebook पेज हो गया, ठीक है, यहाँ पर एक लैंडिंग पेज हो गया। तो ये सारी चीजें आपकी अलाइंड हैं या नहीं है, और साथ ही साथ ये तीन चीजें जो है वो आपके एक ही बिजनेस मैनेजर के अंदर होनी चाहिए, सो that अगर आपको किसी को एक्सेस वगैरह देना है अपनी टीम के अंदर तो कोई प्रॉब्लम ना हो, ठीक है। तो ये एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम आती है, हमारे पास बहुत सारे क्लाइंट्स आते हैं, उनकी सारी चीजें जो होती है वो मिस मैनेज होती है, तो पहले हम उनको ठीक करते हैं जितनी ठीक हो सकती है, और उसके बाद फिर हम लोग एड्स रन करना शुरू करते हैं। पर्सनल एड अकाउंट वगैरह से एड्स रन करना अवॉइड करें, ठीक है, बूस्ट करना अवॉइड करें, उससे रिजल्ट आ जाते हैं। बहुत सारे लोग बोलते हैं सर मैंने बूस्ट किया था सौ रुपए से, मेरे को रिजल्ट आ गए, ठीक है, वो छोटे ही टाइप के बजट के लिए ठीक है, सौ रुपए का बजट है, डेढ़ सौ रुपए का बजट है, दो सौ रुपए का आपका पर डे बजट है, बूस्ट पोस्ट कभी-कभी बहुत जबरदस्त तरीके से काम कर जाती है। लोकल बिजनेस है, बहुत जबरदस्त तरीके से कभी-कभी काम कर जाता है, आप भी टेस्ट करके देख लीजिएगा। बट वहां पर क्या, जहां पर आपको पिक्सल्स को यूज करना है, राइट, वहां पर क्या, जहां पर आपको पूरी फनल बनानी है, टॉप ऑफ द फनल के कुछ आपको जो कैंपेन्स है वो बनाने हैं, बॉटम ऑफ द फनल के कुछ कैंपेन्स बनाने हैं, मिडिल ऑफ द फनल के कुछ कैंपेन्स बनाने हैं, पिक्सल बेस्ड ऑडियंसेस बनानी, वहां फंस जाओगे, वहां पर आपको जो प्रॉपर एड्स मैनेजर है उसकी आपको जरूरत पड़ेगी, वो काम आपका फिर ये बूस्ट पोस्ट से होने वाला नहीं। तो इस चीज को थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो रिजल्ट तो आ जाते हैं कई बार। Check whether account has previous data और नॉट, राइट, ये बहुत इंपॉर्टेंट। देखिए कई बार क्या होता है, हम बिजनेसेस से ठीक तरीके से बात कर लेते हैं, सारी चीजें समझ लेते हैं, बट अभी अकाउंट का स्टेटस क्या है वो हमको नहीं पता होता है। हम ध्यान ही नहीं देते हैं कि बहुत सारी ऑडियंसेस ऑलरेडी बनी हुई हैं एड्स अकाउंट के अंदर, जिनको हम लेवरेज कर सकते हैं, जिनका हम यूज कर सकते हैं फ्रॉम डे वन। या पिक्सल के पास अभी तक क्या इवेंट्स जो है वो कलेक्ट हो रहे हैं, ठीक है, कितने टाइम से पिक्सल के पास इवेंट्स कलेक्ट हो रहे हैं, क्या वो इवेंट सही कॉन्फ़िगर्ड है या नहीं। तो ये सारी जब आपके पास डेटा होती है तो उस डेटा के बेसिस पर भी कुछ कैंपेन्स की Strategies आप बना सकते हो। जैसे फॉर एग्जांपल अगर आपके पास पहले से कन्वर्टर्स हैं, ठीक है, यानी जो भी आपने अगर फॉर एग्जांपल लैंडिंग पेज से लीड जो है वो कलेक्ट करी हुई है, तो लीड के सबमिट होने को आपने कोई एक इवेंट बनाया होगा, वो इवेंट अगर बहुत बार हुआ है तो उस इवेंट के बेसिस पर आप लुक अलाइक ऑडियंस बना सकते हैं कि नहीं, ठीक है। तो आप अगर स्टार्टिंग से ही बिल्कुल कोल्ड ऑडियंस के ऊपर काम करेंगे, बल्कि जब आपके पास स्कोप था कि मेरे पास कुछ इवेंट्स हुए और उनके बेसिस पे मैं लुक अलाइक बना सकता हूं, तो बनानी चाहिए थी हम लोगों को, राइट। तो कहने का मतलब क्या है कि ऐसा नहीं कि हर सिनेरियो में यही चीज के पीछे आप पड़ जाओगे। द पॉइंट इज कि आपको थोड़ी सी स्टडी करने की जरूरत है कि जो एड अकाउंट मेरे को मिला है क्लाइंट से, क्या उसके अंदर प्रीवियस डेटा है और है तो किस टाइप की डेटा है। कई बार ना बहुत सारे ऐसे अकाउंट हमारे पास आते हैं जिनमें क्लाइंट को नहीं पता होता है, बट हम फिगर आउट कर लेते हैं कि अच्छा ये वाले जो क्रिएटिव्स हैं वो इस स्पेसिफिक टाइम पीरियड के बीच में बहुत अच्छा चले। तो हम तो हर चीज मार्केटिंग की नजर से देखते हैं, या इस क्रिएटिव के ऊपर जो ऑफर्स हैं वो बहुत अच्छे चले और बाकी चीजें नहीं चली, तो हमें पता चल जाता है कि विनिंग एंगल्स क्या थे, विनिंग क्रिएटिव्स क्या थे, ऐसी कौन सी पोस्ट थी जो इस टाइप ऑफ ब्रांड के लिए इनकी बहुत ही अच्छी चल रही थी। तो उस तरीके से हमें कुछ इंसाइट्स मिल जाती है और उसके बेसिस पे फर्दर हम लोग आगे काम कर देते हैं। तो अगर अकाउंट के पास पुरानी कोई डेटा है तो हमें क्या करना चाहिए, उसको लेवरेज करने की कोशिश करनी चाहिए। यही लिखा हुआ है, audit the campaigns if they have any winning creatives, winning audiences, also what kind of custom audiences, scope, जो मैंने अभी आपको ऑडियंस वाला स्कोप बताया था लुकअलाइक का, scope is present in the ad account level, check if the customer list is present और नॉट. अगर कस्टमर लिस्ट है तो उसके बेसिस पर आप लुक अलाइक ऑडियंस वगैरह जो है वो बना सकते हैं अगर कस्टमर लिस्ट है, राइट। इसके अलावा फोर्थ पॉइंट की बात करें हम लोग तो check whether events manager is perfect और नॉट. मतलब जिन भी इवेंट्स के ऊपर आप ऑप्टिमाइज करने की कोशिश कर रहे हैं, पिक्सल की जिन भी इवेंट्स के ऊपर आप ऑप्टिमाइज करने की कोशिश कर रहे हैं वो प्रॉपरली इवेंट्स मैनेजर के अंदर आ भी रहे हैं या नहीं। ऐसा तो नहीं है कि कोई एरर है, वहां पर जाकर चेक करने की जरूरत है कि ऐसा तो नहीं है कि वहां पर कोई एरर है हमारा इवेंट्स मैनेजर के लेवल पर, कोई इवेंट डुप्लीकेट तो नहीं हो रहा है, इवेंट के साथ जो हमने पैरामीटर सेंड करने थे वो पैरामीटर्स हमें प्रॉपरली जो है वो वहां पर दिखाई दे रहे हैं या नहीं दिखाई दे रहे हैं। मतलब पूरा आपको आपका जो इवेंट्स मैनेजर होता है ना उसको छान मारना है। इवेंट मैनेजर क्या होता है, देखिए जहां से आप पिक्सल निकालते हैं ना, राइट, पिक्सल को ऐसे समझिए कि pixel all together is a very different entity in Facebook ads ecosystem, right. और पिक्सल जब आपकी वेबसाइट पे लग जाता है तो वो जो इंफॉर्मेशन है, डेटा है, वो कलेक्ट करके Facebook के सर्वर को भेजता होगा। वो सर्वर उस डेटा को कहां पर दिखाता है, इवेंट्स मैनेजर के अंदर दिखाता है, ठीक है। तो पिक्सल से रिलेटेड सारी सेटिंग्स, इवेंट से रिलेटेड सारी सेटिंग्स, पैरामीटर से रिलेटेड सारी सेटिंग्स, इवेंट बेस्ड अगर आपको ऑडियंसेस बनानी है उससे रिलेटेड सारी सेटिंग्स, इवेंट्स में अगर कोई एरर आ रहा है उससे रिलेटेड सारी सेटिंग्स, इवेंट की मैचिंग क्वालिटी से रिलेटेड सारी सेटिंग्स, वो सब कहां मिलेंगे हमें, पिक्सल वाली जो भी सेटिंग्स है इवेंट्स मैनेजर के अंदर मिलेंगी। वही लिखा हुआ है, check if the pixel is installed, also pixel tracking all the important events in the events manager, ठीक है। ऐसा तो नहीं है कि आप पेज व्यू ट्रैक कर रहे हैं और साथ ही साथ पेज व्यू के ऊपर आप कैंपेन्स को ऑप्टिमाइज कर रहे हैं, कोई मतलब ही नहीं है, ठीक है। पेज व्यू ट्रैक हो रहे हैं, दैट्स फाइन, ठीक है। इवेंट्स मैनेजर के अंदर आपके पेज व्यू ट्रैक हो रहे हैं उससे कोई प्रॉब्लम नहीं, बट पेज व्यू के ऊपर कैंपेन थोड़ी ना ऑप्टिमाइज कर दोगे, right. Is the quality of pixel and the events is fine और नॉट? ऐसा तो नहीं है कि बीच में इवेंट्स मैनेजर में आपको डेटा देखने को मिलेगी कि बीच में ऐसा तो नहीं है कि पिक्सल कहीं पर ब्रेक हो गया था। बहुत सारे अकाउंट्स में हमने देखा है और जो लोग रेगुलरली काम कर रहे होंगे उन्होंने भी इस चीज को देखा होगा कि फॉर एग्जाम्पल यहां तक पिक्सल ने डेटा ट्रैक करी, उसके बाद पिक्सल ने डेटा ही नहीं ट्रैक करी है। जो रेड आप देख रहे हो विच इज बेसिकली कि यहां पर जो है पिक्सल ने कोई डेटा नहीं ट्रैक करी, फिर यहां से जो है डेटा ट्रैक होनी शुरू करी, फिर कुछ दिन डेटा नहीं ट्रैक हुई। तो अगर ऐसी चीजें आपको दिख रही है तो आपको समझने की जरूरत है कि भैया यहां पर जो ब्रेक है वो क्यों आया, यहां पर जो बीच में ब्रेक है। तो ये सारा एक तरीके से एक जनरल एक नजर अगर आप डाल दोगे तो बहुत सारी समस्याएं आपकी सॉल्व हो जाएगी, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम लोग। Is your placement settings correct और नॉट? कैंपेन अगर आप चलाने जा रहे हैं तो आपको देखने की जरूरत है कि आपने अपने जो प्लेसमेंट्स हैं उनको किस तरीके से आपने ऑन करके रखा हुआ है। आपने Instagram को ऑन कर रखा है, आपने Facebook को ऑन कर रखा है। Facebook के अंदर जो डिफरेंट प्लेसमेंट्स की लोकेशन है, चाहे हम वो बात करें फीड की, या हम वो बात करें वीडियोस के बीच में ऐड दिखने की, या हम वो बात करें, अ, स्टोरीज की, तो ये किस तरीके से आप लोगों ने इन सब चीजों को जो है वो ऑन करके रखा है, whether it is required for you और नॉट, ठीक है। Are you going to use UTM parameters for the purpose of tracking और नॉट, ठीक है। यूटीएम पैरामीटर बहुत इंपॉर्टेंट है। आप कहीं पर भी ट्रैफिक भेज रहे हैं अपनी Website के ऊपर कहीं से भी, राइट, और अगर आप यूटीएम पैरामीटर्स को नहीं यूज कर रहे हैं तो बहुत बड़ा स्कोप आप मिस कर रहे हैं। Facebook Ads का जो कोर्स है उसके अंदर भी मैंने यूटीएम पैरामीटर्स को कैसे यूज करना है Facebook Ads के रिगार्ड्स में, उसके ऊपर मैंने बात करी, उसको देख लीजिएगा, उससे बहुत मदद मिल जाएगी आप लोगों को। Seventh point is, do you have enough creatives videos to test with multiple angles also different formats of videos और नॉट। आपको पता है कि Instagram पे दूसरा फॉर्मेट चलता है, आपको पता है कि Facebook के ऊपर दूसरा फॉर्मेट चलता है, राइट। ये बात बिल्कुल सही है कि क्रिएटिव्स ऑटोमेटिकली इन्हांस हो जाते हैं और बहुत सारी उसमें चीजें ऐड हो जाती है जिससे कोई प्रॉब्लम नहीं आती, बट फिर भी अगर आप कैपेबल हैं तो आप इंडिविजुअल प्लेसमेंट्स के लिए, मतलब अगर आपको स्टोरी वाला चाहिए तो इस टाइप का वर्टिकल क्रिएटिव अगर आप बनाए, ठीक है। अगर आपको फीड में दिखाना है तो ये जो स्क्वायर वाला क्रिएटिव होता है इसको आप बनाए, ठीक है। साथ ही साथ don't work on a single creative, वरना आप कंफ्यूज हो जाएंगे। देखिए, यू नेवर नो कि मेरी ऑडियंस सही है या मेरा क्रिएटिव सही है। जब तक आप इसी ऑडियंस के साथ तीन चार क्रिएटिव्स को टेस्ट नहीं करेंगे, आप कैसे फिगर आउट कर लेंगे कि यही वाली जो ऑडियंस है वो सही है, ठीक है। हो सकता है क्रिएटिव दमदार ना हो, सकता है क्रिएटिव के ऊपर ऑफर चीज ना हो, पता चला आपको लग रहा है कि क्रिएटिव अच्छा है, आपको अच्छा लगा तो आपको लग रहा है अच्छा है और ये ऑडियंस गलत है, अब आप डिफरेंट डिफरेंट ऑडियंस को टेस्ट करने लगे, हो सकता है वो क्रिएटिव में ही दम ना हो। तो it is very important to test different types of creative. जब मैं डिफरेंट टाइप्स ऑफ क्रिएटिव्स की बात करता हूं तो फॉर एग्जांपल आप ये पेन सेल कर रहे हो एग्जांपल के तौर पे, ठीक है।
तो एक पेन का वीडियो कैसा बन सकता है? एक वीडियो बन सकता है यूजीसी कंटेंट के ऊपर, एक बन सकता है जो पेन के फीचर्स को एक्सप्लेन करने वाला जो है वो वीडियो हो, एक बन सकता है कि इस पेन को हम अनबॉक्सिंग करके दिखा रहे हैं, ठीक है। एक हो सकता है इसके एक्सपीरियंस के ऊपर हम बता रहे हैं, एक हो सकता है इसका रिव्यू वीडियो बन सकता है, आप समझ रहे हैं। तो there can be different types of angles of creatives also as well as videos also, because you never know कि कौन सा एंगल किस ऑडियंस को ट्रिगर कर दे, ठीक है। तो ये सारी चीजों की तैयारी हमको पहले से करके रखनी है। ऐसा नहीं है कि कैंपेन आज चला दिया उसके बाद ये क्रिएटिव काम नहीं किया तब आप सोचने बैठे हुए हो कि अरे भाई क्रिएटिव चलो चेंज करते हैं, अब उसमें तीन दिन आप लगा रहे हो, राइट। सो आज के टाइम में अगर मैं डिफाइन करने की कोशिश करूं तो एक अच्छा मीडिया बायर कौन है? जो टेस्टिंग काफी फास्ट कर रहा है, वो एक अच्छा मीडिया बायर है आज की तारीख में, ठीक है। तो टेस्टिंग भी आपको बहुत ही फास्ट करनी है, ऐसा नहीं इतनी स्लो टेस्टिंग आपको करनी है। और टेस्टिंग का भी स्कोप होता है, बिकॉज नहीं काम करती है ऐसी चीजें कि आप सोचो कि भाई बस हमने ये क्रिएटिव लगाया, ये ऑडियंस लगाया, बस चल ही जाना चाहिए, ऐसा नहीं है, ठीक है। अगर चल भी गई तो आप भविष्य में फिर स्केल नहीं कर पाएंगे, वो प्रॉब्लम आने वाली है, ठीक है। Do you have enough budget for the testing? अब ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज, देखो कई बार क्या होता है, सामने वाले ने बोला कि हम दो सौ रुपए पर डे का बजट लगाएंगे, मैं केवल एग्जाम्पल ले रहा हूं, ठीक है। अब दो सौ रुपए पर डे के बजट में आप कितनी ऑडियंसेस टेस्ट कर पाओगे? मान के चलते हैं आपको चार एड ग्रुप बनाने हैं, तो क्या हर एड ग्रुप को आप पचास रुपए की दोगे बजट? वो तो काम नहीं होना है। चार डिफरेंट डिफरेंट ऑडियंसेस अगर आपको पैरेलली टेस्ट करनी है तो वो पॉसिबल नहीं है। तो इट इज वेरी इंपॉर्टेंट कि आपको समझना पड़ेगा कि भाई फॉर एग्जांपल अगर हमें चार ऑडियंसेस को एक साथ टेस्ट करना है एक कैंपेन के अंदर डिफरेंट डिफरेंट एड ग्रुप्स बनाकर, तो हमें हर ऑडियंस को लेट से दो सौ रुपए अगर देने पड़ेंगे हर एक एड सेट को, तो कम से कम हमें कितने का बजट चाहिए भाई साहब? आठ सौ रुपए का पर डे का बजट हमें चाहिए। अब आप कह रहे हो नहीं मैं तो दो सौ के पर डे के बजट के ऊपर काम करूंगा, तो ये समझ होनी जरूरी है क्या हमारे जो बजट का डिस्ट्रीब्यूशन है वो प्रॉपरली है या नहीं है, ठीक है। So there should be balance of per day budget and testings, उसका प्रॉपर बैलेंस हो रहा है। यही एग्जांपल जो मैंने आपको बताया वही यहां पर लिखा हुआ है। सो, ये कुछ चीजें थी जो आपको मदद करेंगी कि ठीक है भाई मैं चेक कर लेता हूं एक बार कि हमारे कैंपेन्स के हिसाब से मैं एड्स रन करने जा रहा हूं, उसके हिसाब से ये सारी चीजें हैं या नहीं है। अगर है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं है तो उसके ऊपर काम कर लें, उसके बाद उसको करें। पांच दस मिनट लगेंगे इन सारी चीजों को चेक करने में, इससे ज्यादा का टाइम नहीं लगेगा। अच्छा, ये सब फंडामेंटल चीजें हैं, पता सभी लोगों को होता है, लेकिन एक बार जब बता दिया जाता है इसको तो और लोग जो है वो उसको ध्यान से देखते हैं। आशा करता हूं बहुत सारी चीजें आपको क्लियर हुई होंगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then good bye.